नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कर्क राशि वालों, शुक्र जो सुख को देने वाले हैं, भौतिक सुख साधन देने वाले ग्रह हैं, वो राशि परिवर्तन करेंगे और 22 जून से 17 जुलाई तक वो कर्क राशि में यानी आपके लग्न में रहेंगे। अब आपके लग्न में जब शुक्र आएँगे तब क्या होगा, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। अंत तक बने रहे और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। देखिए, ज्योतिष में शुक्र को विलासिता का ग्रह कहा जाता है। भौतिक सुख साधन देने वाले, प्रेम संबंधों के कारक ग्रह, मनोरंजन के कारक ग्रह और जिस व्यक्ति की कुंडली में शुक्र की स्थिति बढ़िया होती है उनके जीवन में सुख, संपत्ति, मनोरंजन आदि भरपूर साथ मिलता है। लेकिन जिनकी कुंडली में शुक्र नीच की स्थिति में होता है उनके जीवन में इन सभी चीज़ों का अभाव होता है, हर एक चीज़ के लिए उन्हें तरसना पड़ता है। तो शुक्र का ये परिवर्तन आप कर्क वालों के जीवन पर क्या प्रभाव डालेगा, क्या कुछ लेकर आया है। देखिए, आपके लग्न में बैठे हैं तो मिला जुला हुआ चीज़ है। मन में किसी बात को लेकर बेचैनी रहेगी। सफलता के लिए अपने लक्ष्य पर ध्यान देना की आवश्यकता है और आपकी सोची समझी सभी रणनीतियाँ कारगर सिद्ध होगी। हालाँकि और कोई भी नया कार्य कर आरंभ करना चाहते हैं तो अनुबंध पर हस्ताक्षर करना हो तो अवसर अनुकूल रहेगा। अगर शादी विवाह संबंधी वार्ता भी यहाँ पर सफल रहेगी, ससुराल पक्ष से सहयोग मिलेगा। और दूसरी बात यह है कि देखिए, शुक्र का ये चूँकि परिवर्तन आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लेकर आया है और आपके जो शुक्र हैं चौथे और एकादश भाव के स्वामी हैं और लग्न में रहने से आपको बुद्धिमान बनाएँगे, आपका व्यक्तित्व में निखार लाएँगे। इस समय आप बौद्धिक क्षमताओं में आपका सुधार होगा। आप, आप यह भी तय कर पाएँगे कि आप किस तरह का काम करना चाहते हैं। धन के मामलों में आपका खर्चा थोड़ा सा बढ़ेगा और यहाँ पर खर्च करने से बचिए जिसका इस्तेमाल आप लंबे समय तक नहीं कर पाएँगे। नहीं तो पैसा इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको उचित मार्गदर्शन भी लेना होगा। वैसे तो पेशेवर रूप से आप विदेशी सहयोग से लाभ मिलेगा और इस समय व्यापार और साझेदारी के लिए भी अनुकूल होगा वक्त। यदि आप संपत्ति या पुरानी वस्तुओं का निवेश किया है तो इस गोचर के दौरान आप काफ़ी लाभ कमाएँगे। वैवाहिक जीवन में छोटी मोटी परेशानियां हैं, लेकिन फिर भी सलाह मशवरे से दाम्पत्य जीवन ठीक हो सकता है और स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि अपने भोजन और आदतों के बारे में थोड़ा संभल के रहना होगा। शुक्र को मजबूत करने के लिए आप क्या करेंगे, देखिए ओम सुम शुक्राय नमः का जप कर सकते हैं रोज सुबह सोकर उठने के बाद और रात में सोने के पहले। इससे आपका शुक्र आपको बेहतर फल देगा। वैसे तो आपके लिए कर्क वालों मान सम्मान बढ़ा रहा है, भाग्य में यहाँ पर वृद्धि करेगा और साथ ही प्रतिभा जो दूसरों को आकर्षित करेगी। मैं और यहाँ पर दाम्पत्य जीवन को लेकर थोड़ी सी सिर्फ सावधानी रखनी है, कोई खास टेंशन नहीं है, लेकिन फिर भी संभल के रहें। तो शुक्र का ये गोचर आपके दस यहाँ पर लग्न में होने से क्या होगा, संपत्ति प्रॉपर्टी का भी लाभ होगा, शेयर मार्केट वगैरह में भी लाभ होगा और दाम्पत्य जीवन आपका ठीक है, लेकिन थोड़ा सा संभालना होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।